दोस्तों आज का वीडियो हमारा solar cell का wiring हम किस प्रकाश से हमारे घर में करेंगे उसके बार में हैं दोस्तों यहाँ पे आप एक solar cell देख रहे हैं यहाँ पे जो हमने solar cell का इस्तेमाल किये थे यदि यह 12 बोल्ट का है तो यहाँ पे जो हम बैटरी का इस्तेमाल करेंगे वो भी हमारा 12 बोल्ट का बैटरी होगा ठीक है दोस्तों यहाँ पे जो हमारा बैटरी होगा उसका rating यानि की voltage हमारा solar cell के बराबर होना चाहिए दोस्तों यह जो हमारा solar cell है इसको यदि हमें इस बैटरी को चार्ज करने के लिए इस्तमाल करना है तो यहाँ पे हम direct connection नहीं करते हैं यहाँ पे हमें एक solar charge controller का इस्तमाल करना पड़ेगा यह हमारा solar charge controller होता है अब ये जो हमारा solar charge controller है इसके दवारा हम बैटरी को charge करेंगे ठीक है अब ये जो हमारा solar charge controller है इसको input power supply देने के लिए हम इस solar cell का इस्तमाल करेंगे तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि ये जो हमारा solar cell है इसका जो positive terminal होती है वहां से एक wire को connect करके लाएंगे और जो हमारा solar charge controller होती है उसका जो पहला terminal होता है यानि कि ये वाली terminal इस terminal पे हम wire को connect कर देते हैं ये जो हमारा पहला terminal होती है इस terminal पे हम solar cell का जो positive wire होती है उसको connect करते हैं ठीके दोस्तों, अब यह जो हमारा solar cell है, इसका जो negative wire है, उसको हम ले जाके इस दूसरे वाले terminal पे connect कर देंगे, यह हमारा negative terminal हो जाएगा, अब यहाँ पर हमने इसका connection कर दिया, तो यहाँ पर जो हमारा solar charge controller था, इसको input power supply मिली गया solar cell के दोरा, ठीके दोस्तों, अब यदि मुझे यहाँ पर बैटरी के इस्तमाल नहीं करना है, यानि कि मुझे यदि इस solar cell के दोरा directly किसी bulb को या भी electrical equipment है जो DC से चलती है, यदि मुझे उसको connect करना है, तो मैं direct connect कर सकता हू यहाँ पर example के लिए मैंने आपको DC bulb दिखाया हूँ, ठीके, अब यदि मुझे इस DC bulb को direct करना है, इसके दोरा, यहाँ पर बैटरी का इस्तमाल backup के लिए के दोरा है, तो यहाँ पर मैं backup का इस्तमाल नहीं करना चाह रहा हूँ, तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर जो हमारा solar को connect करूंगा, और इसको ले जाके हमारा जो bulb है, उसको positive supply दे दूँगा, इसी परकार से यह जो दूसरा terminal है, यहाँ से एक बार को connect करके लेके जाऊँगा, और इसको क्या करूंगा, बल्ब को negative supply दे दूँगा, ठीके दोस्तों, अब यदि मैं इस परकार से connection करता हूँ, त उतने टाइम हमारा बल्ब गलो करेगा, लेकिन यदि रात होती है, तो यह रात में हमारा जो बल्ब है, वो off जाएगे, क्योंकि रात में हमारा जो solar cell होती है, वो काम नहीं करता, दोस्तों, आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा, कि यहाँ पे हम solar charge controller का इस्तमाल क्यों कर रह यानि कि sunlight है, वो normal condition में, तो यह जो हमारा solar cell है, वो 12 volt प्रड्यूस करेगा, लेकिन यदि हमारा जो धूप है, वो करेक्टी धूप है, तो उस condition में यह जो solar cell है, वो जादा voltage प्रड्यूस करेगा, आपको यहाँ पे मैं बता दूँ कि यह जो हमारा solar cell है, यह 20 volt तक voltage को यह जो solar charge controller है, वो voltage को नियंतरित करेगा, यानि कि output voltage जो देगा, वो constant voltage देगा, ठीके दोस्तों, अब देखिए, अब यहाँ पे मैंने आपको बता दिया, कि किस पकासी यदि हमें बिना बैटरी का इस्तमाल किए, DC appliance को connect करना है, तो कैसे करेंगे, ठीके, अब यहाँ connection करने के लिए हम क्या करेंगे, यह जो हमारा solar charge controller है, इसका जो तीसरा terminal है यह वाली, इस terminal से हमें एक वायर को connect करके, इसको ले जाके हमारा जो बैटरी है, उसके positive terminal पे connect कर देगे, जिससे क्या होगा, जो हमारा positive supply है, वो हमारे बैटरी में पहुच जाएगी, ठीके, अब य यहां से में एक वायर को connect करके, ले जाके, हमारा जो बैटरी है, उसको negative supply दे दूँगा, तो यहां पे हमने connection कर दिये, ठीके दोस्तों, तो यहां पे हमारा solar charge controller था, उसमें जितने भी connection करने था, वो complete हो गया, अब दोस्तों, यह आप इस अपका से connection करते हैं, तो आपका जो solar cell है, वो यहां धूप में है, यानि कि voltage को produce कर रहा है, तो क्या होगा, यहां पे जो हमारा solar charge controller है, वो इस battery को भी charge करेगा, और कुछ हिस्सा इस bulb को देगा, जिससे कि यह जो bulb है, वो glow करेगा, अब यह जो bulb है, उसका load ज्यादा है, इस solar cell से, तो उस condition में क्या होगा, हमारा battery charge नहीं हो, जितने भी power supply produce होगा, वो सीधे इस output में चली जाएगी, ठीके, अब यदि हमारा जो output load, यानि कि load जो हम connect किये हैं, यहां पे, वो यदि कम है, तो उस condition में हमारा battery charge होती है, ठीके दोस्तों, यहां पे आप load करने करने से पहले, आपको यह मादर होना चाहिए, सबसे यादा तो AC appliance होती है, यानि कि AC load होता है, ठीके दोस्तों, तो यहां पे मैंने एक जामपर के लिए एक पंखा और दो LED बल्ब ले लिया हूँ, ठीके दोस्तों, दोस्तों देखिए, यह जो हमारा पंखा और दो LED बल्ब है, इसको चालू और बन करने के लिए, यहां यहां पे में एक switchboard का इस्तमाल करूँगा, तो यह हमारा switchboard हो जाएगा, ठीके दोस्तों, इसी switchboard के दोरा हम इनको control करेंगे, अब दोस्तों देखिए, यह जो हमारा पंखा है और LED बल्ब है, यह AC supply से चलने वाली है, ठीके दोस्तों, और यहां पे हमारे पास एक battery है, आप इसके दोरा हम DC supply को AC में convert करेंगे, तो यह जो हमारा inverter है, वो simple inverter है, ठीके, यहां पे आपको solar inverter भी मिल जाएगा, यह आप solar inverter का इस्तमाल कर रहे हैं, तो आपको यह solar charge controller का इस्तमाल करने की जोत नहीं पड़ता है, ठीके दोस्तों, यहां पर मैंने normal inverter का इस्तमाल किया हूँ, इसलिए आपको solar charge controller का इस्तमाल करना पड़ेगा, दोस्तों, यह जो हमारा inverter है, इसमें आपको तीन केबल दिख रहे होगे, एक तो यह red वारा केबल, दूसरा यह black वाली, और यह input power supply के लिए केबल होता है, ठीके, तो खुल मिला के inverter में तीन केबल है, अब यह जो हमारा inverter का red केबल है, इस केबल को हमें बैटरी के positive terminal के साथ connect करना होता है, तो यहाँ पर हमने इसको connect कर दिया, अब यह जो black केबल है, इसको हम बैटरी के negative terminal के साथ connect कर देंगे, ठीके, जिससे क्या होगा, हमारा inverter है, उसको input power supply बैटरी के द्वारा मिल जाएगा, अब हमारा inverter था, उस यहाँ से हमें power supply लेना पड़ेगा, तो यहाँ से power supply लेनी के लिए, मैं एक plug top का इस्तमाल करूँगा, ठीक दोस्तों, यह हमारा plug top हो जाएगा, अब इस plug top के द्वारा ही, हम इस appliance को connect करेंगे, दोस्तों, यह जो हमारा fan और bulb है, इनको हम direct power supply यहाँ से ले जाके connect नहीं करें क्योंकि यह जो हमारा appliance है, उसको control करने लिए, यहाँ पर हमने एक switchboard का इस्तमाल किये थे, तो यहाँ से जो हमारा plug top है, उसमें से एक wire को connect करेंगे, और इसको ले जाके हमारा switchboard है, उसके किसी भी एक switch के साथ connect करेंगे, ठीक दोस्तों, जिससे क्या हुआ हुआ, यह जो हमा तो यह जो दाहिना pin है, इस pin पे आपको face वाली wire को करना है, ठीक दोस्तों, अब यहाँ पर मैंने इस switchboard में, यह जो हमारा switch है, इसको input power supply मिलिया, अब यह जो switch है, इस switch के इस्तमाल में इस fan के लिए करूँगा, यानि कि इस fan को यादी मुझे चालू करना है, तो इस switch को press कर के चालू करूँगा, लेकिन यह जो हमारा fan है, इसके speed को भी मुझे control करना है, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक regulator लगाया हूँ, तो इस fan को control करने के लिए regulator का भी इस्तमाल करूँगा, ठीक दोस्तों, तो दोस्तों, इसके लिए मैं क्या करूँगा, यह जो हमारा switch है, output terminal से एक वायर को connect करूँगा, और इसको लिए के हमारा जो regulator है, उसको input power supply दे दूँगा, दोस्तों, यह जो हमारा regulator है, इसके output terminal से एक वायर को connect करूँगा, और इसको लिए के हमारा जो fan है, उसको input power supply दे दूँगा, यानि की fan supply दे दूँगा, अब दोस्तों देखिए, यह को कंट्रोल करने के लिए मैं इस स्विच का इस्तमाल करूँगा तो इस स्विच को इन्पुट पावर सप्लाई देने के लिए मैं क्या करूँगा यहां से एक वायर को लूप करके इस स्विच को इन्पुट पावर सप्लाई दे दूँगा अब यह जो हमारा स्विच है इसक को कंट्रोल करने के लिए मैं इस switch का इस्तमाल करूंगा तो इस switch के तरह हम कैसे इस बल्ब को कंट्रोल करेंगे देख लीजए ये जो switch है इसको input power supply देने के लिए यहां से एक वाईर को connect करूंगा और ये जो switch है इसके incoming terminal पे connect जूँगा अब ये जो हमारा switch है इसके outgoing terminal से एक wire को connect करूँगा और इसको लियाके हमारा जो bulb है उसको face supply दे दूँगा ठीके दोस्तों अब दोस्तों देखिए यह जो हमारा दूसरा bulb है इसको control करने के लिए इस switch का इस्तमाल करूँगा तो इसको भी same connection करूँगा यहां से एक wire को connect करके इस switch को input power supply दे दूँगा और इसके outgoing terminal से एक wire को connect करके इस bulb को हम face supply दे देंगे तो यहां पे हमारा जो face supply का connection था वो complete होगे ठीके अब हमें क्या करना है neutral supply का connection करना है neutral supply का connection करने के लिए यह जो हमारा plug top है इसका जो left hand side वाली pin है यह वाली ठीके इस pin के साथ हम क्या करेंगे एक wire को connect करेंगे और इसको लेजा के हमारा जो socket है इस socket के बाएं वाले pin में connect कर देंगे यह जो left hand वाली pin है वो हमारा neutral supply के लिए हो जाएगी अब यहां पे हमारा जो load था उनको भी neutral supply देना है तो इनको neutral supply देने के लिए मैं यहां से एक wire को loop करूँगँगा और इसको लेया के हमारा जो fan है उशको neutral supply दे दूँगँगा ठीक दोछकों अब यहां पे जो हमारा बल्ब है उनको भी neutral supply देना है तो उसके लिए यहां से एक wire को loop करूँगा और इन दोनों बल्ब को neutral supply दे दूंगा अब दोस्तों देखिए ये जो हमारा socket है इस socket में एक और pin दिख रहा हुआ ये मोटा वाला pin इस मोटे pin में हमें earth connect करना होता है तो यहां से मैंने एक wire को connect करके लाया और इसको इस terminal पे connect कर दिया इस inverter में एक और additional benefit है क्या additional benefit है दोस्तों देख लिजे ये जो inverter है इस inverter को हम AC power supply के द्वारा भी charge कर सकते हैं यानि कि AC power supply देने पे यहां पे output power supply मिलेगा इस battery को charge करने के लिए ठीक है तो कैसे इसको charge करेंगे उसको ब्यारे में भी समझ लिए यहां पे हमें inverter को AC power supply से charge करने के जोड़ क्यों है दोस्तों समझ लिजे दोस्तों यह जो हमारा solar cell है वो केवल धूप में काम करता है यानि कि इस solar cell पे यह रोशनी पढ़ती है तो यह क्या करेगा voltage को produce करेगा जिससे हमारा बैटरी है जो है वो charge होगा अब यदि हमारा जो season है वो बरसाद का या फिर थंड का मोसम है तो उस बरसाद के मोसम में या फिर थंड के मोसम में क्या होता है धूप बहुत कम निकलता जिससे कारण से हमारा जो बैटरी है वो अच्छे से charge नहीं हो पाता उस condition में हमें इस बैटरी को charge करने के लिए AC power supply की जोट पड़ेगा तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे charge करूँगा तो दोस्तों यह जो हमारा inverter रे इसको AC power supply की दोर चार्ज करने के लिए यहाँ पर हम एक socket का इस्तमाल करेंगे दोस्तों यह जो socket है इस socket को input power supply देने के लिए यहाँ पर मैं एक MCV का इस्तमाल करूँगा अब यह जो हमारा MCV है इस MCV में जो input power supply होगा वो man power supply होगा यानि कि जो बिजली के खंबे से power supply आती है उसको हम देंगे यह जो हमारा MCV था उसके एक terminal पर मैंने face supply कनेक कर दिया और दूसरे terminal पर neutral supply कनेक कर दिया अब यह जो हमारा MCV है इसके outgoing terminal से मैं क्या करूँगा neutral supply को कनेक करूँगा और इसको लिएक हमारा जो socket है उसको neutral supply दे दूँगा ठीक है अब यहाँ पर जो हमारा face वारी terminal है उसमें से एक wire को कनेक करूँगा और इसको लिया के यह जो हमारा switch है इसको input power supply दे दूँगा अब मैं क्या करूँगा यह जो हमारा switch है इसके दोरा मैं इस socket को control करूँगा तो इसके लिए क्या करूँगा यहां से output supply से एक wire को connect करूँगा इस socket को face supply दे दूँगा दोस्तों यहां पर जो connection था मैंने उल्टा कर दिया हूँ यानि कि face supply को मैंने बाये वाले pin पे connect कर दिया हूँ और neutral supply को दाये वाले pin पे यहां पर मैंने connection इसलिए उल्टा गया हूँ अर्थ को connect करना होता है तो उसके लिए मैं क्या करूँगा यहां से को connect करूँगा और इसको लिया के इस मोटे वाले pin के साथ connect कर दूँगा जिसे क्या होगा इस मोटे वाले pin को अर्थ मिल जाएगा ठीक है दोस्तों तो यहां पे हमार जो power socket है उसका connection complete हो गया है अब मुझे क्या करना है इस socket के दोरा इस inverter को input power supply देना है यानि कि charging के लिए input power supply देना है तो उसके लिए मैं क्या करूँगा यहां पे एक plug top का इस्तेमाल करूँगा इस plug top के दोरा मैं इसको input power supply दूँगा अब दोस्तों देखिए यह जो केबल है यानि की charging वाली जो केबल है उस केबल को मैं क्या करता हूँ एक wire को connect करके लाऊँगा और इस plug top के सार connection कर दूँगा दोस्तों यहाँ पे मैं plug top का connection आपको explain नहीं करूँगा क्योंकि आपको plug top का connection आता ही होगा दोस्तों यहाँ पे जो हमारा wiring था वो complete होगे दोस्तों यहाँ पे एक चीशिश हमझ लीजिए दोस्तों यह जो हमारा socket है उसको हमैं सार चालू करके न रखिएगा यहाँ पर चालू करके इसलिए नहीं रखिएगा क्योंकि यहाँ पर यही इसको चालू करके रखते हैं तो यह जो हमारा inverter है वो power supply यहाँ से लेके direct power supply charging के लिए इस बैटरी को देगा जिससे क्या होगा यहाँ पर हमारा solar cell वो भी इसको चार्ज करेगा बैटरी को और यहाँ से भी charging voltage मिलेगा जिससे यह जो बैटरी है वो हमारा खराब हो सकता है ठीक है हम इस plug top का इस्तमाल उसी time करेंगे जब हमारा solar cell वो work ना करें यानि कि यहाँ पर जो हमारा plug top है उसका इस पसन आया होगा दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसन आया तो प्लीज इस वीडियो पर लाइक शेर और कमेंट कर दीजिएगा और यदि आभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब निकिया तो सब्सक्राइब भी कर लिजिएगा इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद.